हैदराबाद उन्नाव और फिर बिहार के मुजफरपूर की घटनाओं के बाद देश में दुशकर्मियों के खिलाफ गुस्सा है इसी बीश प्रधान मंत्री के संस्दिय शेत्र में मंदिरों में दुराचारियों के परवेश पर प्रतिबन लगाने का एलान किया गया है काशी में जगह जगह इस समद्ध में पोश्टर लगाए गए हैं वहीं अयोध्या में हनुमान गड़ी के महंत राजुदास ने विवादित बयान दिया है उन्होंने कहा कि बलात कारी को गोली मारने वाले को एक लाख रुपे का इनाम दूँगा यदि कोई पूलिस वाला मारता है तो उसके बच्चों की पढ़ाई का खर्च उठाऊंगा समाजिक संस्था आगमन ने बुदवार कालिका गली स्थित कालिक रातरी मंदिर में दुराचारियों के साथ ही बेटियों का सम्मान ना करने वाले और बेटियों के जन्म पर दुखी होने वालों के मंदिरों में परवेश पर प्रतिबंध समंधी पोस्चर लगाए हैं मंदिर के मुखे द्वार के साथ ही गर्ब ग्रहे समेत अन्य जगाहों पर भी पोस्टर चपसा दिये गए हैं यह संस्था बीते दो दशक से देश भर की और जन्मी बेटियों के लिए पिंड दान करती है पोस्टर पर निवेदक के तोर पर समाजिक संस्था आगमन और मंदिर के महंत शिरी नारायन तिवारी का नाम लिखा है संस्था के संथापक अध्यक्ष डोक्टर संतोष ओजा ने कहा कि संस्था ने काल रात्री मंदिर में पोस्टर लगा कर दुराचारियों और बेटियों के जन्म से दुखी होने वाले लोगों को मंदिर में परवेश पर प्रतिबन लगाने की इस मुहीम के शुरुआत की है बनारस के अन्य देवी मंदिरों में भी पोस्टर लगा कर ऐसे लोगों के परवेश पर प्रतिबन लगाने का अभियान चलाया जाएगा जो समाज में महिलाओं का समान नहीं करते और महिलाओं के साथ दुराचार करते हैं उनको देवी दर्शन करने का कोई अधिकार नहीं है हलुमान गड़ी के महंत राजुदास ने बलातकारियों के खिलाफ गुस्सा उतारा है उन्होंने कहा कि बच्चियों और बहनों के साथ बलातकार जैसे जगन्य कांठ हो रहे हैं ऐसे में हमने एलान किया है कि ऐसे अपराध्यों को समाने आदमी अगर सीधे गोली मारता है तो वे उसे एक लाख रुपे का इनाम देंगे अगर यही काम पुलिस वाला करता है तो उसके परिवार के बच्चों की पडाई लिखाए के खर्च का जिम्मेदार उठाएंगे वा छेदे आख यहाँ NJBD Banquets लाये है राज Gharana दस्पांके अल जोती गारन वोल्ट-ब्राश केसरेंगे संट्री एयर कंडिशा बुश्ख गुरें लॉण इस यह वाल इंदॉट यहाँ ड़िज चलाल्स पुलिग्त बढ़ यह लिप्रेंगे और सब्सक्राइब करें भन्ने वाद